स्टार्ट करते हैं क्लास को यह आप जो देख रहे हैं यहाँ पेपर है दो हजार अठारा का और आप लिभात तरीके से परचित हैं कि यह क्लास जो है प्रैक्टिस चल रही है इस समय यूजिसे नेट और यम्पी सेट के साथ साथ उत्राखन में कर सोसोबक के लिए भी इंप को पढ़ना और उसके बाद प्रश्फ्ण का जो है जवाब देना होता है परन्तु मैंने एक ट्रिक बता है आप लोगों को अगर गद्यान्स जैसे प्रशन आते हैं तो आप समय व्यतित ना करें इन सबको पढ़ने में ध्यान दीजीएका हमें समय व्यतित नहीं करना है हम और अगर कहीं किसी को डाउट आ रहा होगा तो मुझसे पूछेगा मैं जरूर अगली वाली क्लास में नेक्स्ट क्लास में आपको बताऊंगा तो ध्यान दीजिए यह प्रश्ण 109 है और प्रश्ण है कि समाज व्यक्ति क्यों आज सही सूर बन रहा है या बन रहे हैं यह प्रश्ण है आपके सामें और इसके अंतरगत चार ओप्शन है और अगर मैं बात करूं तो एक है मेडिया रिपोर्टर निस्पस्च नहीं है लोग अपने नेहित स्वार्थ पूरा कर रहे हैं एक ओप्शन है लोग अपने संकीड परिपेच्चों को उर्जा देने के लि यह है आपके सामने किस तरीके कुछ प्रश्ण है अब ऐसे प्रश्णों को आपको करना है समय कम है तो नोट करिएगा ट्रिक आप लोग कि किस तरीके से ऐसे प्रश्णों को सॉल्व किया जाता है पहला ट्रिक यह रहेगा कि जो आप्शन में सबसे बड़ा हो जो प्रश् या बड़ा जो पॉइंट्स या की वर्स दिए गए हैं एक टेडिशनल वर्स दिए गए हैं उनका आप लोगों का चुनाव करना है यह बात आप ध्यान रखेंगे ध्यान रहेंगे ऑप्शन का नाम यहां पर ऑप्शन आप बड़ा ही चुनाव करेंगे दूसरा आपको यह है इसमें कि प्रशन में अगर हमसे प्रशन दिखे कहा है यहां पर कि समाज व्यक्ति और क्यों आसाई शूर बन रहा है तो प्रशन का जो भाव है वो सकारात्मक है वो सकारात्मक है नकारात्मक कब होता जब इसमें कहता कि निमने में नहीं है और इसके सिवाय सब्दी इस तरीके के option भी आते हैं, तो वो भी एक प्रकार के हम बात करें, तो नकारात्मक यसे सब्दों को represent करने लगता है, तो ऐसे प्रश्णों में जब नकारात्मकता का भाउधपन हो रहा हो, तब हुमें प्रश्णों के option को देखना पड़ता है, कि किस तरीके के प्रश्ण जो है पूछे जा रहे हैं लेकिन जब प्रश्ण आपके सकारात्मक दृष्टी कोड में है तो आपको सकारात्मक ही सोचना है तो नहीं वाला जब आएगा तो इसको आप element कर दीजिएगा तो ध्यान रहे जिस option में not लिखा रहेगा लेकिन प्रश् प्रश्ण में बता रहा हूं आपका सही जाने वाला है तीसरा point आप ध्यान दीजिएगा जैसे अगर मैं option second को भी पढ़ता हूं देखे इसमें कहता है लोग अपने नहीं सौर्थ को पूरा करना तो basically क्या बन रहा है ये एक प्रकार से सकारात्मकता का महाधिरा और प्रश् काम करता नेगेटिव काम नहीं करता और स्वार्थ जो एक ऐसा सब्द है जो नकारात्मकता का भाव देता है इसलिए मैं आपको बता रहा हूं इसको ध्यान रखेगा इस तरीके कि जो भी आपको option लगे उसको आप element कर देना आप उसे काट देना बाकि आप अगर third fourth option की बा है नेगेटिव वाले चीज़ को कारते को तीसरी बात आप ध्यान रखेंगे इसमें एक सब्द आता है सकारात्मक ज्यादातर पूछे जाते हैं सकारात्मक सब्द लिखा होता है सामानता सब्द लिखा होता है और और सब्द लिखा होता है परिपक्वता सब्द लिखा होत मैं सब्धो底 रहा हूं गद्ध्यांत में इसे पूछे जाते हैं और अगर इस गद्ध्यांत के 시간 को अस्वा को ग्द करोगे और जो एक थी मिलेंगे आप लोगंको pंशना को कोई प्रिशन प्रिश्टे पूंच प्रिशन पैसे होता है एक लिखा हुआ मिलेगा आपको और खास कर ध्यांदे ये बच्चे जो यूजिस्टी नेट की एक्जाम देने वाले हैं बेस्तारी को उनके लिए बहुत ज्यादा इंपोर्ट है उत्तरा खंड में यह पुछा आता है बट अगर आजाए तो आप ऐसे चीजों क प्रियोग करिएगा ठीक है वहीं अगर हम बात करते हैं फोर पॉइंट के बारे में आप उसे भी ध्यान से समझ लीजिए सभी लोग ठीक है जब इस तरीके की चार आप्शन होते हैं और उसके बाद कूट दिया होता है जिस कूट में उपर युग्त सभी होता है ठीक है व अगर बताईए एक बार अगर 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 बात करते हैं तो एक और पॉइंट के बारे में कि इसमें और एक पॉइंट क्या आप उसको करेक्ट कर सकते हैं ठीक है जैसे आगर हम बात करें आप लोगों से आपने option में भी देखते होंगे कि उपर युग्त सभी नहीं लिखा होता है उपर युग्त सभी नहीं लिखा होता है तो ऐसे condition पे एक दो तीन करके आता है या एक तीन आ जाएगा या आपका तीन चार आ जाएगा इस तरीके से कूट दिये होते हैं ऐसे प्रश्णों में आप से बात करूँ तो जिस option में third वाला हो यहाँ पे जिस option में third वाला हो उनका आप पहले से ही चुनाव कर लिए third वाला point जो होता है probability ज़्यादा होती है यह हर option में यारी question करेक्ट जाने में possibility इनकी ज़्यादा होती है third वाले कर चुनाव कर लिजे और जैसे एक और दो है तो एक और दो यहाँ पर एक है यहाँ पर भी एक है तो आप समझ गए है इस बात से कि दो वाला point जो है आपका सही नहीं है तो तो दो देख शक्ते हैं आप लोग कि जो two लिखा हुआ है वो केवल एक ही में है इसलिए आपके सामने देखेंगे तो one, two, three, four point में है तो जिसमें one or three आ रहा तो यह आपका correct हो जाएगा तो ज्यादा possibility third की होती है और उसके बाद आपको identify करना पड़ेगा एक ratio बनाना पड़ता है कि पहला सही है को दूसरा सही है पहला दूसरा यह चारो option को हमें थोड़ा सा अब जर्ब करना पड़ता है या तो फिर आप क्या करें या तो फिर इसको option में लिखे गए हैं इनको यहाँ पर पढ़ेंगे तो उनके option को पढ़ें ना कि उनके प्रश्णों को पढ़ें तो अगर आ सही शूरता लिखा यहाँ पर भी आ सही शूरता यहाँ पर भी आ सही शूरता जहां जहां लिखा हुआ है उस पर पहले डरलाइन कर लिए अब उसके बाद आपने देखा आ सही शूरत कि खामिया की खोड़ करता है अब ऐसी ही आप लोगों को मिलेगा है ना खोज करता है या इस तरीकी की कोई ऐससा सब्द बिलेंगे आपको बताएंगे कि यह करेट है तो यह पर भी थार्ड ऑप्शन में लिखाता इसलिए आप ऑप्शन थार्ड का चुनाब करते हैं इस सब्सक्राइब करते हैं कम समय में इतनी चीज़ आपको ध्यान रखना है और वैसे अगर मैं आपको बात करता हूं यहां पर वन जिरो है आपका सब्सक्राइब यहां पर अगर मैं बात करता हूं तो यहां देखिए वन जो है आपके ट्रिपल वन है इसका सही जवाब क्या होना चाहिए आपका बी करेक्ट होगा यह भी करेक्ट है क्योंकि सबसे बड़ा है मैं कुछ पढ़ नहीं रहा हूं कि मैं ऑप्शन को बड़ा देख रहा हूं बस यहां पर ऑप्शन फूर बड़ा जा रहा है इसलिए उप्शन फूर आपका करेक्ट हो जाएगा ठीक है यहां एक चिर्क और नीची लिखे ज़िएगा सवयम सब्द वाला भी सब्ते होता है हमेंसा सवयम सब्द भी आप लोग एक च्रिक मोहां पर मेंसं कर लिजे यहां इसलिए ईसलिए बड़ार इसलिए गाता है कि चलिए किलें पिछला वाला जो इतों तोसमें तो उपर जोसे में नहीं यह उस किया गया था हमनी आधा ऐक हमें यह पर पांचे च्रिक बता है कि हमने यह सारी बातती नहीं बताई है हमने यह पांच टू को अगर यूज खिया है इस प्रशन में प्रशन का आधार बताता जैसे मैंने आपको टृक बता अब मैं तुरा समझा भी एता हूं आपको लग रहा है तो मैं आपको बता तो कौंसे प्रशन था बताई कर रहे है कि इसी उप़र है मैं आपसे कह रहा हूं कि क्या आ सही शूरता की समस्य का कोई विकल्प नहीं है अब प्रश्ण में नहीं है क्या कोई विकल्प नहीं है आप सुचिए सिंपल सी बात अपने लाइफ को रिलेट करके सुचिए प्रश्ण कहता है कि नहीं या सभी समाजों में हमेशा रहता है इसका मतलब क्या वहीं शूरता समस्य कोई विकल्प क्यूं विकल्प क्यों नहीं हो सकता है किर प्रश्ण का पैटर्न मैंने अने मैं प्र tumors के पैटर्न को समझने का प्रयास करें अप लोगए से जानत候का पहली बात यह ऐसे प्रश्णों में आप लोगों शुमजने आने तोड़ी सी बट मैं नहीं सुग inteiro आश क्या है हिसा है आशाही शूरता कि अरे भाई आशाही शूरता नहीं मालूं ज़ेक जब्सक्राइब करना कि से नफरत करना कि नफरत करना नए निद्द कुछ कि अब वोग में इस अब बहुत सेंड कि हैंना जॉदता क्या हो गया रभडी आप प्रश्न में आप बताएं आ साहन सीलता कि समस्या का कोई बिकलप नहीं है क्या या कोमन परीकी दे क्यों नहीं हो सकता है कि आस साहन सीलता का कोई सबके पास आते हैं समस्या अथा है तो हर समस्या का समाधान भी है और ये बात आपको अच्छे से पता हैं हर समस्या का समाधान है क्या समस्या का समाधान भूनने का प्रयास तो क्या प्रश्णि कर रहा कि समस्या कोई विकलत नहीं है मैं आसाही सउड़ता को उसकी मेनिंग से पढ़ रहा हूं सवाल बिल्कुल करेक्ट है प्रश्ण का पैटन नहीं बताता है मैं यहां पर समझाया हूँ आपको ठीक कभी काम नहीं करती एक जरी भी ध्यान रखेंगे आप लोग यदि आपको पास समय है तो आप उसको पढ़के करें तो सबसे बढ़िया है और यदि समय नहीं है तो सबसे बड़ा पहला वाला लगा दिया पर समय नहीं यह इतना प्रश्ण और यह करट भी है गलत नहीं है करके देखो जितने गध्यांस वाले सवाल आ रहे हैं ना करके देखो शूर है कि आप लोग कुप यहां बदा सिवेटी फाइफ से लेकि एटी परसंट की बीच में स इसी तरीके से करने का प्रयास करेंगे आप सभी लोग और मन से करें अब हम कोश्चन टू कोश्चन पढ़ेंगे कोश्चन नमबर 12 है यानि 114 है 114 नमबर का सवाल और प्रश्ण कहता है अभिकतन और तर्क में है इसका दीर ट्रिक होता है इस प्रश्ण को भी एक बास अंतराल वाली विधियों में माधिका को पैमाने मुल की माप की रूप में प्रियुक्ट किया जाता है और तर्क कहता है कि सामान बित्रड बे सामान बित्रड ये नपीसी की बात मैं कर रहा हूं ये नपीसी अब मैं पढ़ा रखा हूं ये नपीसी सामान बित्रड में माध कि समझेगा प्रश्ण सिंपल सा है कि सामान रूप से अंतराल वालों की बिधि में बतलब कोई सामान रूप से अंतरा जब तक प्रश्ण समझ नहीं आएगा उत्तर नहीं आएगा प्रश्ण बतात रहां UGCB के और प्रश्ण समझना जरू हुई है तो समान अंतर मैं करता हूँ 0 5 10 15 20 25 समान अंतर हुआ अब बताइए मैंने कहा कि समान अंतराल वाले विधियों में मादिका पैमाने के मुल मादिका हम यह बात जानते हैं भली भात ही तरीके से कि जो मेडिल में आता है वो मादिका होती है इस इपर मादिका के मुल की माप की रूप में प्रियुक्त किया जाता है अगर मैं आप से बात करो मादिका निकालने के लिए तो क्या हम सेन्टर से बहित मादिका निकाल सकते है एस और सपांच-छे संख्षा दे दी तो मात दिका निकल गई हाँ अगर आप इस्टेटिक्स पढ़ते यह थियुरिकल पात को पहले मैं संधाजता हूं ध्यां दीजिएगा आप सब लोग यह थियुरिकल बात जब बात होती है किसके रूप में जब बात होती है एक इवेन नंबर और और इक और नंबर की जिसे मैंने यहां पर 123456 तो अब पता नहीं चल रहा है यहां पर मात दिका अच्छा नहीं यहां पर मात दिका पता चल रही बई तीन इधर मैंने कल लिया तीन इधर कल लिया यह बीच में आगया और अगर मैंने मालों पांची संख्या लिया मैंने 30 को काट दिया तो अब मैं समझ नहीं आ रहा है कि यहां पर भी तीन इधर भी तीन इधर भी तीन इधर बीच में कौन सी संख्या है तो वहां एन प्लस तो सोचल वर्क के यूजिसी नेट में सब सवाल नहीं आते हैं यह बात ध्यान रखेगा तो इसलिए आप इसको ना सोचे इस मेथड को सोचे यह फिर चीजों को सोचे यह प्रश्ण इसी पराधारी गए और फिर कहा कि सामान बितरड में एन पीसी मैंने पहले भी बता रखा है कि इस पर जो है माद्मादिका बहुलक समान तरीके सोते है अगर मैं आसामान बितरड करता तो आसामान बितरड बैसम में बन जाता और बैसम में क्या बनता है एक तरफ झुकाव कर लेता है या तो आप ऐसे बना करेंगे तो भी उसमान रूप से होगा तो मैं कहूंगा कि आप यहां पर बी वाले पर यह वाला करेंगे आप देखें आगे बढ़ते हैं और सवाल हमारे सामने उसी थरीके के सवाल ठीक है अब आपको बता जूँ निट में एक तो फैक्ट वाला प्रशना आता है एक तो ब्याक्ख्या वाला प्रशना आता है एक आपको कथन और तर्क करके जबाब देना होता है कि यह सही है गलत है बेना ब्याक्ख्या का यानि विदाओड ब्याक्ख्या विदाओड ब्याक्ख्या एक सुमलित वाला आता है एक वर्स के क्रम में लगाने के लिए आता है इक मतलब बीचार पर क्रम यह बात ज्वान रखेंगे तो इन चीजों को प्रशण का प्रशन का प्रश्ण बात भाल नहीं ढहिँ आ रहा है तो अभी गतन कहता है कि समकालीन समाज में भूमिका दूंद जो होता अत्यंत ही सामानने है इस बाद से आप सहमत है क्या जब तक आप प्रश्णों को मैं बता हूँ जो प्रश्ण समझ मना आए संदी विच्छेद आप लोग जानते होंगे सभी बच्चे उन सब्दों का संदी विच्छेद करना सुरू कर देजिए आपको सारे चीज़े पता सुरूंद जरा मुझे एक बार आप ये बताएं प्रश्ण आपके सामने और कहा जा रहा है आपसे कि समकालीन समाजें भूमिका दूंद अत्यंती सामान है इस बाद से आप सहमत है क्या अधिया जब उनकी नोकरी या इस्थिती से संबंधित को इब्यक्ति पर असंगत मांग रखी जाए असंगत मांग रखी जाए तो भूमिका असंगत मांग रखी जाए कि बीच में संघर्ष सफलता तक पहुंचने की मानवी एक्षाओं के कारड़ी शुरू हो जाए तो बेसिकली कब होता है यानि कोई संघर्ष हो रहा होगा तभी तो दंध हो रहा है यस कि दंध कब होता है अगर मैं आप से बात ही किरा आप लोग मुझे बज़रा बताएं संघर्ष के साथ होता है सर जी संघर्ष के साथ दंध होता है समझ नहीं पा रहा हूँ मैं और पताएं कोई सर जहां पे संघर्ष होता है वहां पे द्वन्ध होता है अब दिखी जिसे अगर मैं आप से कहूं कि भावनात्मक संघर्ष तब उत्पन होता है है जब किसी बेक्ति पर उसकी सामाजिक भूमिकाओं की पूर्ति के लिए प्रतियस पर्धी मांग की जांग के जाए तो उसे हम कोएंगे भूमिका संघर्ष का पायठ है या भूमिका संघर्ष का अद्ध भूमिका द्वंद जो है अतिन्त समान्य है और ये बात करट है अच्छा करट है तो किस बिसे के रूप में इस पर इस निजी हित और विश्वास के इस्थिती में किसी ब्यक्त की आधिकारिक जिम्मेदार्यों की बीच में जब संघर्ष होता है तो वही बात है कि समकालीन सम समाज में भूमिका दुञ्द अत्यनत सामान समद है यह समकालीन समाज में अत्यनत सामान निसी बन गई है कि नहीं यह बात से सहमत है आप लोग कि संघर्ष हो रहा एक नहीं सामान सी बात है या नहीं सभी बाद, सभी बाद, सभी बाद, तो मैं आप से कहना चाहरा हूँ कि समकालीन समाज में, अच्छा, अब कितने लोग जानते हैं समकालीन समाज का अर्थ, बरतमाल समय सर्थ, जो आज प्रसांगिक हो, यानि आधुनिक इतिहास के कुछ निश्चित पॉइंट आभ्यों से स समबंधित हो, वही समकालीन समाज बिसीकली तकनीकी द्वारा विश्चित वाली जो सैटिंग है, उसकी रोप में भी परिभाशित है, नमाचार की रोप में भी परिभाशित है, अंतरसंबंद की रोप में भी परिभाशित है, वैश्वी करण की रोप में भी परिभाशित तो मैं आपसे कहूँगा कि पहला statement सत्य है असत्य नहीं परंपरागत समाज में जहां प्रतेग समाज सीमित संख्या में भूमिका निभाता है भूमिका दंद सामान नहीं होता इसमें बताओ क्या ये point correct होगा तरक में कि जहां प्रतेग सीमित संख्या में हो एक limited saip और उसमें भूमिका निभाया जा रहा हो और वहां क्या भूमिका दंद सामान नहीं उता बहुत ऊच्छा है बही रही Certainly होता है sir मेरा कहा मेरा कहने कर ताथ ये रहा कि कुछ ब्यक्तियों की स्रिमित संख्या में और उसमें भूमिका ली और रोले भी आपका यह लोले आप लिख उसमें कहा लिक्ति क्या भूमिका थामान जो नहीं है व хороший होता है अज्म अगर नहीं है तो मैडम कह से नहीं सबसे बड़ी जो चीज़ा आपने बताया कि बिभिन इस्टितियों में और भूमिकाओं द्वारा मांगी गई कई जिम्मेदार्यों का सब्सक्राइब अब लग अलग अलग ब्यक्तिक बच्चे हैं हमारे क्लास में 32 तो अगर मैं आज यहां पर बात करूं सब्सक्राइब अलग अलग ब्यक्तिकरल प्रक्रिया सब लोग यूनीक हो अलग अलग हो सबके अलग विसेश्था हैं सब लोग अलग अलग हो तो बता ही कैसे आप लोग की भूमिकाद बंद एक ही हो सकती है सबके अलग-अलग प्रक्रियाएं हैं अलग-अलग छेड़े की परमपरागत समाज, ट्रेडिस्नल समाज है यह यहां मैं आपसे बात बताऊऊँगा कि यह आपका सक्ट्थ है यहां आपका यह सक्ट्थ है, गलत नहीं और इस वज़ा से मैं option D को लगाऊंगा A और R डोनों correct है इस प्रश्ण के सही जवाद इस प्रश्ण में इस टाइब के प्रश्णों में आपको किवल समझना होगा सही तरीके तभी आप इसका जवाब दे पाएंगे अगला सवाल हमारे सामने प्रश्ण है कि सौरों में सारीरिक और सारी सरीर क्रियात्म परिवर्तन होते हैं क्या ये बात Saty joke सब्सक्राइब करें लिए योन हार्मोन जिम्मेदार होता है यह बात आप जानते हैं लड़की में इस्ट्रोजन्त की भूमिका होती है। लड़की में इस्ट्रोजन्त की भूमिका होती है। अगर आपको पता है कि यह प्रश्ण आपकर लिए किसोर में सरीर और सरीर क्रियात्रों परिवर्तन होते यह बात सत्य है और किसोर अग्रता से भरी होती है यह भी सब्सक्राइब आप लोगों को बता चुका हूं अगर आपको बताओ अपने घर की बच्चों को ही ले लो तो इतना अक्टिव होके आपकी बातों पर ध्यान देते हैं बस उनको वह चीज़ें इस बातों से वह खुष है तो इसलिए मैं आपसे कहता हूं कि यहां उसी अवस्ता को इस नहालने का जी एक तनाव और जो है उग्रता की वस्ता है उग्रतता की अवस्ता है तो यहां आपके बात अधिकतन और कारतर्क दोनों आपके करेड़ हैं अब आपको बताना है कि ब्याक्षा कर रहा है क्योंकि उपर जो है सारीर खिर्यात्मक परिवर्तन जो बताया जा रहा है वह कुषोरा अवस्ता तनाव और उग्रता भरी अवस्ता का एक प्रकार का लच्छड है जो की ऑफ्शन नमबर भी बता रहा है यह चाँ करेड़ आपको बहुत बच्चे क्या करते हैं और खो अगर संधे उने करना है तो इन प्रश्च्णों को सत्य करो क्योंकि माइभी बता दूः नव्जे प्रतिसत बच्चे इस प्रश्ट को समझ को क्यों करना आता है और जानते हैं क्या करके आते हैं वो सोचते हैं एक माइंड में ठिक बना रखे हैं कि उपर अगर शरीर लिखा हुआ है तो उससे संबंदित नीचे सरीर है तो फिर तो ठीक है ब्याक्ख्या है यह ढूंडते गए और फिर यही लगा के आ जाते हैं ब्याक्ख्या वाला और जो बता दूं आपको यही नंबर करता है आपको दो नंबर जाएंगे फिजिसी के लिए तो भाई दो नंबर है एंपी सेट के लिए तो चार नंबर है कितने दूकते हैं इस सब्सक्राइब को किवल समझें मैं यहां आपको किवल प्रस्टिक को ही समझाने का प्रयास कर वाओं जल्दवाजी ना करें अभी और प्रस्टि परिवार तथा समुझाय को अपना सिकार बनाती है हैशा गरिबी व्यक्ति अपना सेस्टार बनाती है सब्सक्राइब गरीब व्यक्ति ने परिवार और समुड़ाय को अपना सिकार बनाते हैं तो मैं आपसे कहूंगा कि यह पॉइंट आपका करेश है कि अपने को आसहाय महसूस करते हैं यह इसा अपने को आसहाय महसूस करते हैं गरीब व्यक्ति है जहां आप देख रहे हैं उसी परिपेच में गरीवी को थोड़ा सा पढ़ा कर बोला जा रहा है कि प्राकृतिक सामाजिक आर्थिक राजनैतिक यह सक्टियां जो हैं वह आगे अपने को आसहाय महसूस करने लगती है जो गरीब व्यक्ति उनके लिए बन अब को लगता है कि गरीब बेक्तिक कोई है तो उसका सामाजिक कंजोर हो सकता है उसकी आपकी कंजोर होगी होगी है होगा रिकमजोर वन प्रशाइब आपको जान रखना था और यहीं आपका एक्टिक सकते हैं अब बात यह है कि ब्याख्ध्ध्या है याने मैंने कई बार आप लोगों से बताया भी है ऐसे प्रश्ण जब ना समझना है ब्याक्ख्या के लिए तो वहां पर क्योंकी लगा प्राक्रितिक और सामागिक आजिक राजनेटिक सक्षितों के आगे अपने को आसहाय में लगते हैं इस वजह से सरगरीब रिजिशों के परिवार और समझाई में अपना स्कर बना जाएं इनको बना देगा और यह रीजन जब इस तरीकी के बैठने लगें से एक पैराग्रास के रूप में क्योंकि लगाने इसके तो समझ जाए कि इसकी बैठ्षा होगी वरना इन दोनों की बाते अलाग अलाग बताने लगेंगी तो वहां पर बैठ्षा आपके नहीं कि यह दूसरा ट्रीक यह है कि आपने जब का एक अभी कतर एक म्यूट है यह प्लीज रहे हैं तो जब बात किया जाए गरीबी बारें बात नहीं पर जाए नीचे उसके तरक को भी उसकी व्याठ्था के आधार को भी बताय जा रहा है कि यह रीजन है जो आसहाय महसूस हो अच्छा है option number D is the right answer अगला सवाल प्रश्ण को बहुत ध्यान से करिएगा ठीक है अभी कर्थन कहता है कि महिला और बाल विकास नीती को संरच्छात्मक विभेद कहा जाता है कि देखें बड़ा अच्छा सवाल है कि जो महिला और बाल विकास नीती है उसमें रख्छात्मक विभेद कहा जाता है क्या ये बात करेट है अच्छा है सब्सक्राइब और भी कोई बच्चा है कि विभेद को प्रकट किया मैं भी आपको सम्झाओंगा ठीक है जान चाहिए बताता हूं दिखेंगे पहले बात पर पता होना चाहिए कि सम्रख्छात्मक विभेद क्या होता है दिखेंगे बिभेद को हम रिलेट करते हैं भेद भाव से तो इसका अर्थ सम्रख्शात्मक विभेद या भेद भाव कहता है कि उन लोगों के पच्छ में एक अधिकार या बिशेश अधिकार प्रतां किया जाता है जिन्हें उम्र के बाद प्रतारित और भेद भाव किया गया हूँ तो वो पर पेच एक प्रकार से रिपर्जट करता है हलाकि महिला और बाल विकास नीटी की भूमिका यहां पर संद्राचात्मक बिभेद की रूप में कैसे कही जा सकते का आप महिला और बाल विकास नीटी की की महिला और बाल विकास नीटी को brothers में वो तो एक दूसरे के साथ और होती ना मतलब बंगल्ध होती हैं डिद्ब अब भी नहीं सुझपाएं संद्रचात्मक्ता का मतलब अगर इंगलीस देख लिजे ताकि आपको और किसे क्लियर हो जाए वह उपर इंगलीस भी है जदा यह नहीं कि सुरक्षा से सुरक्षा से सुरक्षा हां प्रोटेक्शन इस प्रोटेक्टिव इस अगर आप ही इस्क्रिमिनेशन क्या होता है इस्क्रिमिनेशन अब बच्चे ने बहुत अच्छा सब्द दिया है अब मैं यहां पर नोट कर रहा हूं लेख लिजे भेद भाव करने की प्रक्रिया आप बताइए क्या यह सब्द सही लग रहा है कि ओमेन चाइल डवलप्मेंट पॉलसी भाई उनकी रच्छातमक भेद्भाव करने की प्रक्रिया है यह सब्द गलत है तो मैं बूझ रहा था आप लोगों के तो फिर कैसे आप लोग बता रहे हो कि सही है मैंने कहा आप से कि अगर आप प्रश्ण सही से नहीं समझेंगे तो गलत करके आएंगे तो प्रश्ण ना समझ मैं उसका आप संदी विच्छेद करना शुरूर करें बस यह उन सब्दों का अब देखिए तरक क्याता है कि यह केवल महिलाओं के लिए लाभप्रत है यह भी अब देखा जाए तो आप जो जवाब मुझे दिया है दोनों गलत बताया है और दोनों गलत है और सही जवाब है ऑप्चिन नमबर बी यह और आप दोनों गलत हैं अब दिखे यूजीसी की जो बच्चे होते हैं क्या सोचते हैं ऐसा होई नहीं सकता कि सोचल वर के एंटीए यूजीसी ने दोनों गलत दे जानते सब हैं यह बात कहेंगे इससे चलो इसको लगाते हैं पहले वालत सही कहते हैं दूसरा वाला सही गलत ही होगा ऐस तरीके कि सोचते मान स कि दिमाग पढ़ने जाते हैं कि इस तरीके से सवाल बनाया है वह तो बहुत प्रैक्टिस के बाद समझ आता है ना ऐसे एक दम से थोड़ी आएगा अगर मैं चलाता हूं तो आवाज जाती है वीडियो में अब सोच लिजे कितने मैंत करो फैन भी नहीं चल रहा है है यही रिजन है कि आप लोग को धंग से महनत से पढ़ाई करो बस अच्छे ज़े अच्छे से अगर आप करेंगे न यस्टरी सही बता रहा हूं कि क्रैक कर ज प्रश्ण को जहां से सुनिएगा कि दिखिए नए नए सब्द मिलेंगे प्रश्ण को समझेंगे पश्चा जो है पश्चात पश्चात समाजों द्वारा अस्थापित किये गए परिवर्तनों में अभी जाती ये पुर्वह ग्रह था और प्रश्ण को सब्द आपने यहां पर जो देख रहे हैं पश्चातात वाला इसका क्या आप्श्चात बनाएंगे पहला सही है सब प पश्चाते सर पश्चिमी करण वेश्टन को रिलेट कर रहा है सर सही है पहला कथन तूसरा भी कथन सही है ओके ठीक ठीक अब हमारी दिश्चात समझने का प्रियास करिए एक-एक सब्दों को समधारा हूं मैं जो यहां पर पश्चाताय लिखा हुआ सब्द है न अभी किस पश्चिमी देशों या पश्चात दर्शन में आरस्थight का बिस जोगदान क sposeda अ रहे हैं हम क्या समझ्जेश इसमीं हम क्या समझ игр की पीछे वाला सब्द समझे की समझे कि पिछला समझ समझेаст Ooh का योगदान समझे पश्टा सिच्छा समझे क्या समझे अगे बढ़ते हैं कहता है कि समाज द्वारा अस्थापित किया ग्या परिवर्दनों में अभी जाती पूर्वाग्रा सवाल तो कुल टोटल मिला कि ये दो सब दो पर आधारित है अभी जाती ये पूर्वाग्रह अब जानते हैं क्या है अब जानते हैं अलग होते हैं सामाने से उन्हें अभी जात वर कहा जाता है जिसे हम एलीट क्लास भी कहते हैं अब इस बास समझते हैं कि पूर्वाग्रा कहीं न कहीं पूर्व निरड़े से हैं पूर्व जी सर इसका मतलब कि मैं एक ग्जांपल देता हूं कि अगर घर में एक चोटी सी लड़की है तो उसके लिए सब लोग तॉइज लेके आते हैं बुड़ा बुड़िया वाला सर मैं एक्स्प्लेंग करूं पास्चात समाजों द्वारा इस्थापित किये गए परिवर्तनों में जो भी हम यह कह सकते वेस्टन कंट्रीज में कुछ अच्छे चेंजिस जो थे सोसाइटी के उन्हें यह मान लिया गय अभी जाती है पूरबगर है उसे कि यह विशेश लोगों के लिए चेंजेस हैं या वो स्विकार कर ले एक फॉर एक्जामपर कट स्लीव पहनना ये अलीट क्लास में पहना जाए तो कोई दिक्कत नहीं है लेकिन अगर कॉमन सोसाइटी में पहना जाए या एक छोटे घर म इस तर पर व्यापक रूप से स्विकार नहीं किया जाता है ये उसकी व्याख्या भी कर रहा है कि जो अभी जाते द्वारा प्रारंब किया गया या कुछ भी हमने अपने अंदर लाए कि हम ये चेंजेस कर रहे हैं ये परिवर्तन को हम एक्सेट कर रहे है साधारन इस तर पर यानि सामान जन मानस पर त्यापक रूप से स्विकार नहीं किया गया छुपे छुपे रूप से जरूर कहीं कहीं स्विकार किया लेकिन सभी लोग स्विकार करें या मिडल क्लास या मिडल लोवर क्लास या लोवर क्लास स्विकार करें ऐसा नहीं हुआ क्योंकि उपर व तो यहां जो जवाब गया है बहुंद करें मैं और और बात रही व्यांख्या कि आप तर नहीं नहीं प्याख्या सब्देए यहां जो तर्क कहता है कि अभिजातों दौरा प्रारंब किये गए परिवेर्थनों को साधरर जन अस्तर पर व्यापक रूप से सौविकार नहीं किया जाता है यह एक प्रकार से अभिजात वर्ग जो है जो अभिजात्यों की दर बात कि गई है कुरीन वर्ग को लेकर बात हो रही है उस पर कहा गया कि परिवेर्थनों का साधरर जण परिवेर्थन का एक कौमन अंतर एक कौमन ससा किerson prohibition कि बात रहों कि तो मैं आफ गया कि समाज़ दोरा अस्थापित किये गए परिवर्तन अभिजात पुर्वाकरा को जो लेखक है पत्रकार रहा है या बुद्धिजी वर्ग है उन्हें हम एलीट क्लास या अभिजात वर्ग भी कहते हैं मेरा यहां जो कहने का ताथपरी है मैं आप से ये बताने का प्रयास कर रहा हूँ कि अभिजात वर्ग एक इस तरीके का रूप है जिससे सरकार का एक रूप है जिसमें लोगों का एक छोटा और विशेसा धिकर प्राफ है और उन वर्गों के लोगों का साशन होता है जिने हम अभिजात वर्ग कहते हैं हम उनको रिलेट करके बता रहे हैं और उसी पर संबंदिते समाने कि अभिजातों द्वारा प्रारंब किये गए परिवर्दुनों का साधरा जन अस्तर पर व्यापक्स वेबर पर सवबिकाद न नहीं है ऐसा नहीं कुल इन तंतर के समाने उसी के समाने जिसमें वे कुछ लोगों के हाथों में सब्ता रखते हैं तो प्रकार की सरकारे हैं कहीं मैंत्रपूर तरीके देखायाता है तो भाई कोई भिन मतलब अलग-अलग है डिफरेंट बट यहां पर दोनों जांगा अगर मैस्तय के प्राश्णे दो हुए है तो मैं इस औफचन में क्यों ना डालो कि यह यहां है ङड्या इसको यह यह कभी सोचने जरूम और वास्तवित्यत्ता कि आधार कि वास्तविक्ता पर आधारी की प्रश्न है और सही जवाब दोगो इसको अब ध्यान रखेंगे अगे बात करते हैं एक और सवाल पर ध्यान दीजिए और अपनी से आप लोग बिचार करके जवाब दीजिए कि क्रिया तथा परिवांद के रूप में ससक्ती करण का महत सवाज्कारी अभ्यास में तेजे से बढ़ रहा है सत्या सथी सहमत है आप लोग बिचले सर अब गश्यान इसकति करण का महत पर बात बात वहां और सब्सक्राइब को बात बनाने कि प्रक्रिया मतलब प्रोसेस प्रिवां मतलब रिजल्ट यानी मिसकस के रूप में ससक्ति सब्सक्राइब अवर इस नहीं है कि अवर है इस वर इस हैं समाजकारी दर्शन सब्सक्राइब ठीक करें ऐसे लीन सकता है, किसे वह मोहीरा दर्भ शे लित एक द्या का देक अजया देक्टे अनवर्ट की करने की सिर बार सुछा-किंटी इस संबंद में प्राप्त तत्यों को बैज्ञानिक धंग से प्रस्तुती करण इन्हीं चीजों को रिपर्जल करता है आपको एक नाम मिलेगा हरबट भी सुनोगा साथ सुना भी होगा आप लोगों ने पूली सर इनोंने तीन मूले बताये हैं और बहुत प्रश्त यहां लख किन रखेंगे में मुलेवान होता है प्रसेच व्यत्य अपने अस्थित्यों कि सारा मुल्यवां। मुल्यवान होता है दूसरी बार कहता है कि मानवी कलेश आवांचनी है आवांचनी कलेश निगेटिव कारिया समझें का विरोज करना चाहिए जहां तक संभव है उसे कम करिए यानि नकरात्मक भाव को कम करें थर्ड समस्त मानो ब्यवहार मनुष्ट के जैविक अस्तित्व और उसके परियावरर के एक बीच में परस्पर संबंध करने की क्रिया का परिडाम होता है यानि मानो ब्यवहार मनुष्ट के जैविक अस्तित्व पर बात करता है किस पर जैविक की जैविक अस्तित्व जैविक अस्तित्व यह तीन तथ्य इंपॉर्टेंट और तीनों के तीनों पेपर में आ चुके ध्यान रखेगा अगे बढ़ेंगे एक और प्रश्ण का चुनाव करेंगे अगला सवाल हमारे सामने क्याता है कि अभिकतन की समाजकारी अभ्यास में सक्ति परिपेच सिवार्तियों की सहाथा करने में अधिक सामान रोग निदामों मुख्य कृत उपागम के बिकल्प के रूप में उभर कर आया है कि समाजकारी जो अभ्यास है उनमें सक्ति परिपेच सिवार्ति की सहता करने में अधिक सामान रोग निदानों मुख्य कृत उपागम के बिकल्प के रूप में उभर कर आया है क्या ये बात सही लग रही है आपको सब्सक्राइब करने के बिदानों मुख्य क्रित उपागम तो लगाएंगे लगाएंगे उसमें क्यों सिवार्ति के सक्ति पर पेच्छ सिवार्तियों की समस्या और कमयोग पर ध्यान केंद्रिट करने की बजाएं सिवार्थी की छमता प्रतिभार संसाधनों पर बात करिए ना क्यों प्रिलेट भी कर रहा है सर बैलकुल अब यहां पर बैख्या होगी यहां पर बैख्या होगी इसलिए option number आपका जो जाएगा इस प्रश्न का सही जवाब option number भी करिक्ट होगा अगला सवाल एक बैवहार को समझा नहीं जा सकता बिना उस प्रलाली के संदर्व में या बिना उस प्रलाली के संदर्व द्वारा जिससे वह संबंदित है करता है कि समाजिक प्रलाली और मनुष्यों के प्रतिक्रिया प्रारोब का आकार देखी यह बात सकते हैं आप लोगों से करता हूं कि एक ब्यक्ति के वैवहार को समझा नहीं जा सकता है बिना उस प्रलाली के संदर्व में जिससे वह संबंदित यह दो सत्य सर बिल्कुल सत्य समाजिक प्रलाली और मनुष्यों के प्रतिक्रिया के प्रारोब का आकार देखी यह भी सत्य सर हो जाचा है कि एक बिल्कुल बात सही है अर्चा समझे को तब जब उस पर संबंद में आप कोई टेक्निक या कोई सिस्टम में कोई प्रलाली टेक्ट या मेथर्ट मॉडल्स समाजिक प्रलालिया मनुष्यों के प्रतिक्रिया का प्रारोब का प्रारोब का आकार देती और यह भी सही है और आप्शन नमर आपके हैं पुझ दाएगा वुड़ी वाला ही करेक्ट करना हमें संघर्ष का सिद्धानत्वा बैख्या करता है कि किस प्रकार की सक्ति समुच अर्शामानता का लोगों के जीवन परफा पड़ता है सर्सट्या यह सांज चाहिए और प्रक्ट करें अब और प्रक्ट के समुचना आशामानता का ज्ञान भी निवारी अरी भाई यह भी तो सक्या सर्थ और आपक्षा है या नहीं यह बताएं इसलिए व्याख्या कर रहा है उपर यहाँ और यहाँ आपका आपकर और यहाँ पर बैक्षा करने का जो विंदू है वह संघहर्ष का सिध्धान्त वा बैक्षा करता है कि किस परकार किस परकार सकती समझना और आशा मानता लोगों पर प्रख्र्वाट ड्रहा है। किस प्रकाद ड्रहा है। कि कारण और यह है। देता नीनजे। सक्ति सनचना के ग्ञान के अध्याता तरूब यहां। jay रीजन है श्कूद आपको प्रप्र गृकर प्रमॉ्यों सवाल। कि समाजिक colored का समाजिक प्रप॥ा प्रतिकूल प्रभाव करता है। जो दो वस्तुवों द्वारा एक साथ संपनित होती है। जो दो वस्तुवों द्वारा एक साथ संपनित होती है। और परस्पर यानि एक दूसरे के कारण की रूप में वर्लित होती है। अगर मैं कहूं आपने वैरियेबल बताते हैं ना एक कॉफी क्या और उसके साथ साथ उसमें जो है। क्या रहता है कॉफी में क्या होता है। कैफीन कैफीन हां। तो उन दोनों की जो परश्पर जो चीजे बन रही एक दूसरे की कारण की रूप में वर्लित हो रही है। क्या जानते हैं कि अगर मैं कहूं बेखती और समाज क्या है दोनों पर अनून क्रिया का मतलब परश्पर आश्री जो क्रिया छुपी हुई हो डिक्ती ना हो विशेशन के रूप में वह अन्योन क्रिया होती है। बहुत बढ़ी हैं बहुत बढ़ी हैं उसी ग्रूप के ठीक है करड़ जबाद यहां पर सही जाएगा अगला सवाल है जन समस्या के लिए जन समाधान और सकता है यस या नो यस सब्सक्राइब करता है यह जबाद करने करता है यह जबाद सवाल मारे सामने आ रहा है कल्यार एक संपूल और धारणा है बना आसाना सवाल मिल रहे हैं गारियाविद तक जन ने काम ठेकरों कर भी सब्सक्राइब सन्सरेयाविन बिदा सब्सक्राइब सब्सक्राइब में निनलिक चलो को तो ही क्रम में दर्साइब हैं कि ता मुझे तो एक दो तीन चारी लग रहा है या कि फहां मों थ्री टू फार इस पर इंग्लिश में भी डिखाना रहा है तर पहला पहला ही सही है पहला ही सही है पहला ही सही है वन थ्री टू-फॉर इस बात करते से रुप जाए इस देखिए समझिए सवाल को सवाल हमारे सामने कि मनुविशलेशल किसा इस किसा में कुछ चरड दिये गए है जैसे एक होता है प्रारंभिक चरड क्या मैं प्रारंभिक चरड को पॉइंट नंबर एक में रहूंगा जी सर अब जिस और में एक मिल रहा हो यह सभी और सब्सक्राइब बढ़ते हैं उसकी ब सद्रान शुद्र में तर्काइब ने करते हैं परिक रहो शुद्र होगा जाना का युक्त भी खएया हरते हैं फौर अप्प्विकारम में ज जोन से यहां पर प्रिक्राइड नहीं जारा है यही और जाट जाएगा और लास्ट में समाधान आता ही यह बात प्रिक्राइड को लगा जिए बता दू प्रिक्राइड ने यूज किया था अंगे तर भावनात्मा संगर्स का दिहां देने की पर फिर अपन गया अप्छा तॉक थे सिमनल प्र जांग आके अधाट टॉक थरेपी इस यह टॉक थरेपी इसने दिया है शिल खीट ऐसे आधिश्रमाइड शिङ्मंटराइड स्टिषन के शिए कि समें अभी गर्षा जांसे ओका यूज होता है कि ऑक्षाभी जिए हैंग उडिक्टेशन टर्फ फिर फिर प्री ठीक है relationship issues ठीक है ऐसे जगहों पर आ बेसिकली में देखे होगी है sexual problems इत्यादी बहुत सब्सक्राइब और यह करम यही है आपका एत तीन और उसके बाद आपका दो और उसके बाद आपका जाए यह option पहला match वाए यह पहला वारा जाए आपको आपको सब्सक्राइब सब्सक्राइब अबश्माद दिए गया है अवस्ता का तहीक करम और यह पैसमिंद दिखा है जिको इनको इनको आट्वास्टा कि आपको आट्वा अबस्ता मैं पढ़ा चुका हो आपको थी कि वो अलग है जिसकी अशर सिग्मन ट्रैट की ए प्राइड की है पहली है मौकिकृ नुकार दूसरी मौजरा था अजिक लींगिट और यहां पे है तीन से नुकिट ओर अधिर लास्त में जननलंगी तर फोर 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 देखियो तर फोर क्या है तर फोर करेक्ट होगा करें साथ में नोट करो साइड में एक है मुखावथ्था जो जणनम से लेकर के क्वर्स है दूसरा है गुदावस्ता जो दोसे लेकर तीन वर्स है तिसरा है लेंगी जा आप सा जो आपका चार से पांच है इसी में दो गरंथी एडिपस और लेकर गृंथी एक चौता है सुब्त अवस्था जो शे से लेकर बारा वार्ज इसी को काम परशुथी भी बोला जाता है और एक जन्ना तो सकता है तो आधा स्ट यह स 얼ens नहीं हो सकता हूं इसके पास होघे इसको यह fame सब्सक्राइब यह는지 यहां दिखी न और सकता के चेतना और सकता की प्रच्छे पर प्रच्छे पर कोई बोलत रहा हूं लिखो और सकता का चेतना को जागरित करना नंबर वन पॉइंट नंबर टू पर प्रच्छार लिखा हुआ है थार्ड पर वहिर वेशन को क्या बोलते हैं प्रच्छेपर और फिर आवस्त्ता का स्रीगर पूरा करने का भावनात्मक आवेक, फिर आवस्त्ता की पूर्ती के लिए संसाधनों, इसके बाद, आवेक के बाद आएगा संसाधन यहाप लिख रहांँ, संसाधनों का अवैक फिर आशत्ता संसाधनों का प्रस्तुतुति कर लिए करके प्रस्तुत च्प्रस्तुतुतुतुत ताल जांच परताल फिर समस्या का वाद भीवाद भीवाद और और कि बाद कर दो न साधनों का एक ही करण और एक आ जाएगा आस्थाई प्रग्यति के आधार पर समझ उता है लाश्क में समझ उता ही होता है कि आ है का जपना का सैंदर्शन का साथ है एक रॉस विद्वान है उसका च्छै च्वर सुब्योंद esk सुर्इड लिखा है समस्या पड़े मई समस्या आँ पर यह पर रहे हो कि यह समस्या का सब्सक्राइब यह समस्या नहीं जांच परताल कि ने हैं यह वाद्वाद बाद भी बाद अच्छा ऐसा करते हैं रह जाएंगे अभी रोकते हैं थोड़ा सा अभी क्लास चलाएंगे है ना कुछ ताइम बाद मतलब एक थार्टी क्लास चलेगी